deep answers आपकी समस्या deep trivedi के समाधान।
सर, आपने अपने एक कोट में कहा है कि सीखा आपने ज्ञान हो या धर्म, संग्रहित आपने वस्तुएं की हो या रिश्ते, गौर से देखेंगे तो पाएंगे कि वे ही सब मिलकर आपकी पूरी जीवन ऊर्जा चूसे चले जा रहे हैं। सर जी, इसमें हम क्या कर सकते हैं? क्योंकि ज्ञान और धर्म तो जीवन का एक हिस्सा है। दूसरी बात, अगर ज्ञान, वस्तु और रिश्तों से मैं, मेरा और मेरे की भावना हटा दी जाए तो इनसे भी बड़ा आनंद मिल सकता है।
मैंने आपका सवाल सुना, आप इस सवाल को एक बार और पढ़ लेना। इसके पहले हिस्से में आप सवाल पूछ रहे हैं और इसके दूसरे हिस्से में आप स्वयं जवाब दे रहे हैं। सो कोई भी चीज, कोई भी ज्ञान, कोई भी वस्तु, कोई भी क्रिया, कोई भी संग्रह, है ना, वो यदि आप में मैं, मेरे या मेरा का भाव जगाता है तो वो चीज आपके लिए जहर हो जाती है, बिना बात के। वो सुख कम देगी और दुख ज्यादा देगी। और मनुष्य को यह कला नहीं मालूम, और मनुष्य को यह कला सिखाने वाले भी बहुत कम लोग हैं। यह कला सीखना भी मुश्किल, सिखाना भी मुश्किल कि कैसे कोई मैं, मेरा और मेरे के भाव के बगैर चीजों को संग्रहित कर सकता, ज्ञान को संग्रहित कर सकता। यह आता नहीं है और संग्रह करता है और फंस जाता है। सो धर्म और ज्ञान हमारे अस्तित्व का हिस्सा नहीं है। मनुष्य ज्ञानी ही पैदा होता है, मनुष्य धार्मिक ही पैदा होता है। ये जो बाहर से संग्रह करता है और फिर मैं, मेरे, मेरा मजबूत करता है, उससे उसका धर्म भीतर ही भीतर दब के मर जाता है, उससे उसका ज्ञान भीतर ही भीतर दब के मर जाता है। सो आप सवाल एक बार फिर सुन लें, सवाल भी आप पूछ रहे हैं, जवाब भी आप दे रहे हैं। सो ऐसा ज्ञान, ऐसी वस्तु, ऐसा संग्रह, ऐसे रिश्ते जिसमें मैं, मेरे, मेरा ना हो, वही मनुष्य को सुख देता, और उसी कला का नाम धर्म है जो आपको मैं, मेरे, मेरा से छुड़वा कर सब कुछ पाने की कला सिखाती है। कृष्ण के पास क्या कुछ नहीं था, लेकिन मैं, मेरे, मेरा यूज नहीं करना पड़ता था कि मेरी द्वारका, द्वारका अलग है, कृष्ण अलग है, कृष्ण द्वारका में है लेकिन द्वारका मेरी नहीं है, है ना। तो ये एक बुनियादी फर्क है। उम्मीद है आप समझ जाएंगे। Thank you very much.